देखें जब मैं इदगाह से गुजरती हूँ, इदगाह में मुझे लगता है समझ नहीं आता यह एक मैदान है यह एक स्विमिंग पूल है अगर आप वहां देखेंगे इतना वहां पानी जम्मा हो गया है, इतना डेर पानी का है, इतनी गंद है वहां पे फमवारा तो दूर की बाद कुट्टे और बिलियां वहाँ पे बैठ रहे हैं गाई वहाँ पे हैं गोबर पड़ा हुआ है गंदगी पड़ी हुई है आप उसके इर्दगिर्द की सड़के देखें आप देखें उन सड़कों पे क्या-क्या गंद मची हुई है डाइपर तक वहाँ पड़े हुए हैं इतनी साफो शवाफ वो जो पाख जगा थी हमारी जो हमारी इस कदर पाख जगा थी उस पाख जगा को कुड़े का एक डेर बनाया गया है और उसके बाद मुझे लगा था कि वक्फ बोर्ट जो है इद को शायद 15 दिन भी बचे नहीं है वक्फ बोर्ट जो है कहेगा कि हफ़ते सर्फ दो बचे हैं हम इसकी जल्दी जल्दी सफाई कर देते हैं क्लियर कर देते हैं मैं देखती हूँ वक्फ बोर्ट जो है वहां से जो बयानात आते हैं कि हमें demarkation करना है वही पुराना जमीन निकालो बुल्डोजर चलाओ जहां काम करने की जरूरत थी वहां लोगों को चूसने की बात हो रही है लोगों से क्या निकालेंगे मैं तो बच्पन से यहां पले बड़ी हूँ मैंने बच्पन से ईदगा की वही बाउंडरी देखी है मुझे समझ नहीं आता यह किसने ईदगा की कोई और बाउंडरी देखी है वही फैंस था पहले बोलते थे वक्फबोड वाली ईदगा में जी हम कैंसर हॉस्पिटल बनाएंगे यहां ईदी नहीं पड़ें इदी की नमाज नहीं पड़ने देंगे अब पता नहीं उस प्लान का भी इन्होंने क्या किया है अब कहते हैं अब जी आस पास के गरूं को हटाएंगे उसके बाद जो सफाई करने की बात है जो काम करने की जरूरत इनको है जिनका ये लाखों करूर रुपे फंड पकड़ते है उसका कोई जवाब ही दें तो आप मुझे बताएं हम करें तो करें क्या ये बीजेपी की सरकार को इनकी कान पे जू नहीं रेंगती है हम इनको कोई कौन समझा सकता है इनको कोई कैसे बता सकता है कि इदगा में काम करने की जरूरत है लोगों को चूसने की जरूरत नहीं है पहली बात तो इदगा में मेरा जो बड़े बड़े मतलब शेख सहाब ने तक इदगा में निमास पढ़ाई है इदगा में पचास साल से सट साल से सतर साल से पता नहीं कितने सौ साल से निमाज बढ़ी जा रही है लेकिन बीजेपी आई है तो कुछ तो नया होगा बीजेपी है आप तो नया कश्मीर में एक एपल में से जूस निकलने लग गया है यह टूरिस्टों का फोटो चड़ाते हैं देखिए नए कश्मीर में टूरिस्ट यह टूरिस्ट यह दुकानों का फोटो चड़ाते हैं देखिए नए कश्मीर में दुकान और किन दुकानों के फोटो चड़ा है जो 1920 स्या 100 साल पुरानी दुकाने है तो इनका अपना कुछ है नहीं जो पुराना नाशनल कॉन्फरेंस की सरकार नहीं किया है उसी को रैपि बेचेंगे क्या नाशनल कॉन्फरेंस काई काम तो बेचेंगे आगे और क्या करेंगे